Hello friends, चलिए बनाते हैं आज की recipe. मैंने ले लिया है आधा किलो कटहल, इसे धो करके अच्छे से काट लिया है। इसे हम बॉईल कर लेंगे। इसमें मैंने डाला है थोड़ा सा हल्दी पाउडर और थोड़ा सा नमक। खड़े मसालों में मैंने लिया है एक छोटी इलायची, दो टुकड़े दालचीनी के, दो लौंग और चार से पाँच काली मिर्च है, दो तेज़ पत्ते और एक बड़ी इलायची। एक विसल आने के बाद हमें गैस का फ्लेम ऑफ करना है। कटहल को अभी पूरी तरह से हमें नहीं पकाना है। अब हम कटहल को एक प्लेट में निकाल लेंगे। फिर हम लेंगे एक मिक्सी जार, उसमें डालेंगे हम एक बड़ा टमाटर। आप चाहे तो मीडियम साइज़ के दो टमाटर ले लीजिए। फिर हम उसमें खड़े मसाले ऐड कर देंगे जो हमने बॉईल करने में डाला था और अच्छे से पीस लेंगे हम इसे। फिर हम कटहल को फ्राई कर लेंगे ऑयल में। गोल्डन ब्राउन होने तक हम इसे फ्राई कर लेते हैं। फिर इसे भी हम एक बर्तन में निकाल लेंगे। फिर उसी तेल में हम डालेंगे थोड़ा सा ज़ीरा और दो तेज पत्ते। फिर हम इसमें कद्दूकस किया हुआ प्याज डाल देंगे। इसे गोल्डन ब्राउन होने तक हमें फ्राई करना है। फिर हम इसमें ऐड करेंगे लहसुन बिना कटे हुए और कद्दूकस किया हुआ अदरक। इसे भी अच्छे से मिक्स करते हुए फ्राई कर लेंगे। इन सारी चीज़ों को अच्छे से फ्राई करने के बाद हम इसमें ऐड करेंगे टमाटर, हरी मिर्च और इसे भी अच्छे से मिक्स करते हुए हम चलाते रहेंगे। अब इसमें से देखिए ऑयल जो है सेपरेट होने लगा है। अब इसमें हम ऐड करेंगे कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर एक चम्मच और हल्दी पाउडर एक चम्मच, दो चम्मच मैंने धनिया पाउडर यूज़ किया है और आधा चम्मच कसूरी मेथी। इन सबको चलाते हुए हम सारे मसालों को अच्छे से भून लेंगे। अब हम इसमें ऐड करेंगे नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग, इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हम इसे पाँच मिनट तक ढककर पकाएंगे, तब तक हमारे मसाले जो है अच्छे से फ्राई हो जाएंगे। पाँच मिनट हो चुका है। देखिए इसमें से ऑयल जो है बिल्कुल अलग होने लगा है मसालों से। मसाले हमारे अच्छे से भुन गए हैं। अब इसमें जो हमने लहसुन डाले थे वो भी गल चुके हैं, उसे हम इसमें मैश कर लेंगे। आप चाहे तो कद्दूकस करके भी लहसुन डाल सकते हैं। अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए अब इसमें ऐड करते हैं फ्राई किए हुए कटहल। इसे ऐड करने के बाद हम इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। फिर हम इसमें बॉईल किया हुआ जो पानी था कटहल का उसको ऐड करेंगे और थोड़ा सा प्लेन पानी भी इसमें ऐड करेंगे। फिर हम इसे ढककर एक उबाल आने तक इसे पकाएंगे। मैंने फ्लेम गैस की ऑफ़ कर दी है। कटहल हमारा बनके तैयार है। अब हम इसमें डालेंगे ऊपर से कटा हुआ हरा धनिया और इसे एक बर्तन में निकाल लेंगे। बनके तैयार है हमारी katahal ki gravy wali sabji. इसे गर्मा गर्म चावल और रोटी के साथ में परोसिए। देखिए कितना अच्छा कलर आया है इस सब्ज़ी का। आप भी एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा एक बार इस तरह से बना करके katahal ki sabji. वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक शेयर करें। Thank.